Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि Tuesday के दिन मार्केट किस प्रकार से काम करने वाला है। Tuesday पर Nifty bank Nifty दोनों के important support and resistance level क्या होने वाले हैं। तो पूरा वीडियो आपको देखना है, चीजें आपको तभी समझ में आएंगी। अब चलते और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल एंड जो व्हाट्सएप ग्रुप है दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है और साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस भी कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं चार्ट के ऊपर और देख लेते हैं किस तरीके से आज काम किया है और कल किस तरीके से काम कर सकता है। तो यहाँ पे हमने ओपन कर लिया है Nifty का चार्ट और Nifty के अंदर हम देख सकते हैं कि यहाँ पे जो एक काफी अच्छी अपसाइड बनी थी उसके बाद में एक करेक्शन है यहाँ पे, और करेक्शन के अंदर आप देखोगे कि यहाँ पे मैंने बोला था कि ये जो यहाँ पे एक यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये एक क्या था, ब्रेकआउट था, और इस ब्रेकआउट के पास में पहुंच चुका है। यहाँ पे इसने क्या किया है, एक सपोर्ट लेने की कोशिश की है। और जैसा कि मैंने आपको बोला था कि कंटिन्यूअसली वीकली चार्ट के ऊपर तीन बार यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी थी और प्रीवियस वीक के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे एक रेड कैंडल बन चुकी थी, ठीक है। तो अब हो सकता है कि यहाँ पे सपोर्ट के पास में ये आ चुका है ऑलरेडी, तो यहां से सपोर्ट लेकर के अपसाइड में चला जाए, या फिर जो रेड कैंडल तीन ग्रीन कैंडल बनी थी यहाँ पे कंटिन्यूअस, उसके बाद में एक रेड कैंडल बनी है अच्छी खासी, तो अब वापस से हो सकता है कि ये ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन कर दे और उसी जोन के अंदर रहे, तो कुछ भी हो सकता है। अभी आप देखो तो यहाँ पे क्या हो रखा है, एक सपोर्ट मिला है, ठीक है। और सपोर्ट मिलने के साथ में आप देख सकते हो कि यहाँ पे सपोर्ट मिलने के बाद में ये अपसाइड दिखा सकता है। अब इसमें एक कैच है, ठीक है, क्या है कि यहाँ पे हो सकता है कि ये थोड़ा सा बाउंस लेने के बाद में इसको ब्रेक डाउन करके नीचे आए, तो ये चीज हो सकती है। जब तक ये यहाँ पे ये जो यहाँ पे आप देख सकते हो कि छोटा सा एक रेजिस्टेंस एरिया है, इसके ऊपर नहीं निकलता तब तक हम यहाँ पे मान के चलेंगे कि क्या हो सकता है, ये बाउंस लेकर के नीचे आ सकता है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि ये अपसाइड में यहां से यहां तक जा सकता है, लेकिन वहां से अगर नीचे आया तो फिर ये जो स्विंग लो है इसको ब्रेक कर सकता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके अंदर थोड़ा सा चीजें मैं आपको बताऊंगा कि कल यूएस के जो इकोनॉमिक डेटा है, ठीक है, वो यहाँ पे क्या आए हैं, वीक आए हैं। और यहाँ पे बातें चल रही हैं कि जो बातें क्या, वो भी डेटा ही है। जापान की हम बात करें तो वहां के भी जो इकोनॉमिक डेटा है वो भी वीक ही आए हैं।
अब आप देख सकते हो कि ये जो ग्लोबल इकोनॉमिक डेटा है वो क्या है, धीमा है, धीमेपन की यहाँ पे सिग्नल मिल रहे हैं कि इकोनॉमिक डेटा है वो वीक हो रहा है। तो मार्केट ये मान के चल रहा है कि जो इंटरेस्ट रेट है, ठीक है, इंटरेस्ट रेट है उसको कट करना चाहिए और कट करने के अंदर कहीं ना कहीं यहाँ पे काफी देर हो चुकी है, तो जल्द से जल्द कट करना चाहिए। अब मार्केट अगर ये 50 बेसिस पॉइंट करता है इसको कट, तो एकदम सही लेगा कि जो यूएस फेड है वो यहाँ पे उसकी जो यहाँ पे यूएस फेड की मीट है 18 September को इंटरेस्ट रेट के ऊपर डिसीजन आएगा, तो उसके अंदर 50 बेसिस पॉइंट करता है तो मार्केट उसको सही तरीके से ले लेगा कि इकोनॉमी है वो एकदम थोड़ा सा डाउन ट्रेंड के अंदर आ चुकी थी, तो वो एक अप ट्रेंड के अंदर जा सकती है। अब उसको नेगेटिव, थोड़ा बहुत नेगेटिव ले सकता है कि ये मान के चलेगी इकोनॉमी डाउन ट्रेंड के अंदर आ चुकी थी और ये इसी वजह से थोड़ा सा यहाँ पे फास्ट तरीके से कट करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इस बार जब मान के चल रहे हैं कि जो बड़े यहाँ पे एनालिस्ट हैं वो ये मान के चल रहे हैं कि 25 बेसिस पॉइंट का ही क्या होने वाला है, जो है कट होने वाला है। तो देखते हैं कि किस तरीके का होगा। लेकिन अब मैं आपको जो बोलने जा रहा हूं उसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्या ध्यान में रखना है आपको, ये ध्यान रखना है कि अब है ना जो पैसा बनेगा, बनेगा, ठीक है, जो पैसा है वो बनेगा बहुत ही टफ तरीके से बनेगा, ठीक है, हार्ड बनेगा पैसा, ये आपको ध्यान रखना है। और वो बनेगा कितना, तो वो कम बनेगा, ठीक है, लेस बनेगा, ठीक है। आपको एफर्ट है, ठीक है, एफर्ट्स जो हैं आपको ज्यादा लगाने पड़ेंगे, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। और अब आपको क्या करना है, स्पेसिफिक होना है, किस किस के अंदर, ठीक है। स्पेसिफिक की बात करें तो यहां पे आपको स्टॉक्स स्पेसिफिक भी होना है और सेक्टोरियल स्पेसिफिक भी होना है, ये आपको ध्यान रखना है। और कभी भी अब आपको यहां पे सिंगल इंस्टॉलमेंट के अंदर काम नहीं करना है, ये आपको ध्यान रखना है। सिंगल के अंदर आपको काम नहीं करना है, आपको यहाँ पे एसआईपी के तरीके से पैसे डालने हैं, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर अब आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो मैं बोल रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको काम नहीं करना आता, ठीक है, नॉलेज नहीं है, ठीक है, नॉलेज नहीं है तो प्लीज अब आप मार्केट से अलग हो जाइए। अब मार्केट है वो 2020 से लेकर के 2024 का जो दौर था वो यहां पे लगभग कंप्लीट हो रखा है। तो अब यहां पे अगर आपको नॉलेज नहीं है तो अब आप यहां पे किसी भी स्टॉक के अंदर डाल करके पैसा, कहीं पे भी पैसा डाल करके पैसा नहीं बना पाओगे। तो ये आपको ध्यान रखना है कि अब आपको थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत नहीं, अच्छा खासा नॉलेज है तो ही आप काम कीजिए, अगर नहीं है तो आप यहां से साइड हो जाइए और आप म्यूचुअल फंड के अंदर या फिर जो अच्छे फंड मैनेजर हैं उनको आप फॉलो कीजिए और उनके अकॉर्डिंग आप काम कीजिए। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। अब 15 मिनट के चल, ऊपर चल के हम इसके कल के जो लेवल हैं वो देख लेते हैं किस तरीके से ये काम कर रहा है और किस तरीके से कर सकता है। आप देख सकते हो कि मार्केट ने यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग दी, गैप डाउन लगभग फ्लैट टाइप का था, थोड़ा सा गैप डाउन था ये वाला, लेकिन उसके बाद में नीचे गया, वापस से रिकवर करके जो ये लाइन है हमारी उसके ऊपर आया है। उसके बाद में आप देख सकते हो कि एक हाई क्रिएट किया। ये जो प्रीवियस के अंदर दो लो लोज के यहाँ पे थे, ठीक है, हायर, ये लोअर हायर थे, तो इनको यहाँ पे कट कर चुका है। वापस नीचे आया तो इस प्रीवियस लो को इस न्यू लो ने क्या नहीं किया है, प्रीवियस लो है उसने कट नहीं किया, फिर से अपसाइड में गया, अपसाइड के अंदर क्या है, इस जो हाई को यहाँ पे इसने हाई बनाया है उसने कट किया, फिर नीचे आया तो इस न्यू लो है उसने प्रीवियस वाले को कट नहीं किया और वापस से अपसाइड के अंदर इस वाले जो न्यू हाई है, ठीक है, न्यू हाई है उसको यहाँ पे कट कर चुका है। तो अब ट्रेंड है वो किस तरीके का दिखा रहा है आपको, ठीक है, ट्रेंड आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये इस तरीके का बन चुका है। तो इसका मीनिंग क्या है, आप देख सकते हो कि एक अप ट्रेंड है वो स्टार्ट हो रखा है। तो हो सकता है कि यहां से अपसाइड में जाए और वो अपसाइड यहां तक आपको ध्यान रखनी है, 25,050 के ऊपर जब तक मार्केट नहीं टिकेगा तब तक हो सकता है कि ये बाउंस ले, ठीक है, और उसके बाद में नीचे चला जाए। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर इसके अंदर लेवल्स की बात करें तो यहाँ पे आपको देख, देखिएगा कि ये जो यहाँ पे लेवल है आपके सामने, इस लेवल के पास में यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया हुआ है मार्केट ने पहले भी। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें तो ये जो रेजिस्टेंस आप ये है अपर साइड का जो लेवल है वो है 24,960 का, ठीक है। मैं यहाँ पे लेवल आपके सामने लगा देता हूं एक बार, यहाँ पे लेवल है वो मैंने लगा दिया है, ठीक है। एक बार थोड़ा सा क्या करता हूं, इसको छोटा कर देता हूं, ठीक है, ये लेवल मैंने लगा दिए हैं। अब आप देख सकते हो कि अप साइड के अंदर जो ये लेवल है वो है 24,960 का लेवल, और नीचे के अंदर आपको ध्यान रखना है ये जो लेवल है, लेवल की वैल्यू है 24,925 का। मार्केट है वो इसी जोन के अंदर ओपन होकर के ब्रेकआउट देगा तो आप बाइंग साइड में जाइएगा, 25,050 तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपसाइड बनेगी, ठीक है। उसके अंदर पच्चीस हजार जो पचास मैंने आपको बोला है, ठीक है, 25,050, वहां पे जाकर के आप प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिएगा। हो सकता है वहां से रिवर्स कर जाए, हो सकता है अपसाइड बने, लेकिन हम देखेंगे वहां पे जाकर के, ठीक है। तो यहां पे आपको ध्यान रखना है कि रेंज बनने देनी है, और अगर मान लेते हैं कि इस पच्चीस चौबीस हजार नौ सौ साठ के ऊपर ही ओपनिंग देता है तो आप रेजिस्टेंस के पास में वेट करो, वहां पे ये रेंज बना करके ब्रेकआउट या फिर यहां पे क्या करेगा, ब्रेकडाउन देगा, तो आप दोनों डायरेक्शन में किसी भी डायरेक्शन में ट्रेड ले सकते हो। अगर गैप डाउन ओपनिंग देता है तो गैप डाउन ओपनिंग देता है तो ये जो यहाँ पे सपोर्ट एरियाज हैं वहां पे आप देखिएगा कि यहाँ पे रेंज बना रहा है या सिर्फ बाउंस लेकर के ब्रेकडाउन दे रहा है।
दोनों ही कंडीशन, रेंज बना करके ब्रेकडाउन दे या फिर बाउंस लेकर के फिर ब्रेकडाउन दे, दोनों ही कंडीशन के अंदर आप सेल ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। तो अपसाइड में मैंने बोला है 24,960, जो कि ये जो है इसके ऊपर निकलेगा तो 25,000 और 25,030 का जो लेवल है वो आपके सामने आएगा। उसके बाद में 25,065, 25,100, 25,125, 25,165, ये हमारे अपर साइड के टारगेट होंगे। 25,050 इंपॉर्टेंट लेवल है, तो यहां पे ये जो रेंज है दोनों की 25,030 से लेकर के 25,065 की आपको मार्क करके रखनी है। अब हम बात कर लेते हैं नीचे की, 24,925 ये लेवल मैंने आपको बोला है, अगर मार्केट इसके नीचे आया तो 24,890, 24,850, 24,815, 24,785, 24,750 ये हमारे यहाँ पे सपोर्ट लेवल होने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको मैंने बता दिया है कि Nifty बैंक, Nifty किस तरीके से काम कर सकता है और इसके सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या है। अब हम बात कर लेते हैं bank nifty की, और bank nifty के अंदर बहुत अच्छा यहाँ पे एक सिनेरियो बना हुआ है। मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे आप देखिएगा कि ये जो करेक्शन थी, ये जो करेक्शन थी यहाँ, ये जो यहाँ पे बाउंस आया है वो लगभग फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट से ऊपर में है और sixty one percent, sixty one point eight percent के नीचे है। तो दोनों के बीच में यहाँ पे फीबो का रेजिस्टेंस लेवल है और मैंने बोला था कि इस लेवल के जब तक ऊपर मार्केट नहीं निकलेगा तो अब तब तक आपको यहाँ पे तेजी नहीं मान के चलनी है। और मार्केट यहाँ पे क्या किया, वापस से नीचे आया और वापस से नीचे आया तो मैंने आपको बोला था कि यहां पे आप देखिएगा कि यहां पे एक रेंज बना करके गया था, मार्केट ने एक रेंज बनाई थी, जो कि ये जो यहाँ पे एक और रेजिस्टेंस लाइन थी उस रेजिस्टेंस के पास में रेंज बनाई, ऊपर में ब्रेकआउट देने की कोशिश की लेकिन वापस से नीचे आ गया था। एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल थी लेकिन वापस से एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हो रखा है और ये एक बुलिश हरामी कैंडल स्टिक बोल सकते हो इसको, जो कि एक यहाँ पे अच्छी सिग्नल होता है अपसाइड के लिए। अब यहाँ पे एक नया चार्ट पैटर्न इंट्रोड्यूस हो रहा है, आप देख सकते हो कि ये इस तरीके से फॉलो कर रहा है, ठीक है, इस तरीके से मार्केट है वो इस चैनल के अंदर जो कि एक डिसेंडिंग ब्रॉडनिंग चार्ट पैटर्न था उसका यहां पे ब्रेकआउट हुआ, यहां से वापस नीचे आया तो इसी जोन के अंदर सपोर्ट लेने की कोशिश की है। और मैंने बोला था कि ये यहां पे जो इसके नीचे मार्केट आएगा, मैंने यहां पे जब रेंज बनी हुई थी तब बोला था कि ये रेंज अगर ब्रेकडाउन देती है तो नीचे के अंदर ये जो यहां पे एक सपोर्ट की लाइन है, नेक लाइन है, किसकी नेक लाइन है, जो यहां से गिरावट हुई उसके बाद में यहां पे इसने डबल बॉटम बनाया, एक बॉटम यहां पे एक बॉटम यहां पे है, तो ये डबल बॉटम बना करके ये जो ब्रेकआउट देकर के गया है नेक लाइन का वो एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया यहां पे ये आ सकता है। और आप देख सकते हो कि उसी नेकलाइन के पास में इसने क्या किया है, यहां पे सपोर्ट लेने की कोशिश की है और जो ascend, descending broadening chart pattern था उसकी यहां पे एक जो अपर साइड की ट्रेंड लाइन है वो भी आ रही है। तो यहाँ पे क्या क्या हो रखा है, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट मिल गया असेंडिंग ब्रॉडनिंग का, साथ में हॉरिजॉन्टल लाइन जो कि ये जो नेक लाइन है हॉरिजॉन्टल लाइन, इसका भी सपोर्ट मिल गया है। कैंडल स्टिक यहाँ पे बन चुकी है। अब ये अगर एक्टिवेट होती है, हाई के अंदर ब्रेकआउट देता है, तो हो सकता है कि ये जो स्विंग है वो निकल जाए अपसाइड के अंदर और इसके अंदर एक अच्छी खासी तेजी आपको देखने को मिले, ठीक है। क्योंकि इंडिया के मार्केट के अंदर आप देखोगे तो गिरावट है वो ज्यादा हो चुकी है यहाँ पे अदर ग्लोबल मार्केट के रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे हो सकता है कि अब वापस से एक तेजी है वो मिल जाए, तो ये काफी अच्छी सिचुएशन बनी है कि यहां से अपसाइड बन जाए, और अगर नहीं बनती है तो ये धीरे धीरे करके डाउन साइड वाली जो ये ट्रेंड लाइन है इसकी तरफ आ सकता है। तो ज्यादातर व्यू ये है कि हमारा अपसाइड बननी चाहिए इसके अंदर। अब 15 मिनट के चार्ट के ऊपर यहाँ पे हम लगा लेते हैं इसके जो लेवल है कल के लिए, ठीक है। तो 15 मिनट के कल के सभी लेवल हैं यहाँ पे लगा दिए हैं। अब बात कर लेते हैं कि आप देखिएगा कि यहाँ पे एक जो एक लोज क्रिएट कर रखा था है, यहाँ पे नीचे गया था, ऊपर बाउंस लिया था, तो ये ब्रेकडाउन देकर के गया था, तो इसको यहाँ पे ब्रेकआउट कर चुका है। ट्रेंड इसके अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे सेम सिनेरियो बना हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये अप साइड के अंदर जा रहा है, प्रीवियस लो को कभी भी ब्रेक नहीं कर रहा है। तो हो सकता है इसने ब्रेकआउट दे दिया है, हो सकता है कि इसके अंदर फिर से एक तेजी बने। तो यहां पे तेजी कब बनेगी, आपको ये जो लेवल है इनको मार्क करके रखना है, ठीक है। यहां पे आप देख सकते हो कि ये जो यहां पे लाइन मैंने ड्रॉ की है और ये ये अप साइड का लेवल है। रेंज बनने देनी है, उसके बाद में ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देना है। लेवल मैं आपको बता दूंगा, लेकिन उससे पहले अगर ये गैप अप ओपन होता है तो आपको फिर से रेजिस्टेंस के पास में लेवल के पास में ओपनिंग देखो, वहां पे रेंज बनने दो, पुल बैक या फिर यहां पे रेंज बनने के बाद में ब्रेकआउट देगा। अगर मान लेते हैं कि कोई भी गैप डाउन ओपनिंग होती है तो गैप डाउन के पास में रेंज बनने देनी है या फिर वहां से बाउंस लेने की कोशिश करके फिर ब्रेकडाउन ब्रेकडाउन देगा, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, बाइंग और सेलिंग का ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे ऊपर के अंदर ये जो लेवल है, यहाँ पे ये जो रेंज है उसकी वैल्यू है 51,200 का, ठीक है। डाउन साइड के अंदर ये जो एरिया है उसकी वैल्यू है 51,050 का। तो अगर ये मार्केट है वो इस दोनों के अंदर किसी भी डायरेक्शन के अंदर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देता है तो ऊपर में मान लेते हैं ब्रेकआउट देता है पचास सॉरी 51,200 को ऊपर में ब्रेकआउट देता है तो 51,330, 51,450, 51,550, 51,650, 51,750, 51,950 ये हमारे अपर साइड के टारगेट होंगे। डाउन साइड के अंदर आता है तो 51,050 ये अगर ब्रेकडाउन देता है तो ठीक है, 51,050 को ब्रेकडाउन देगा तो 50,950, Fifty thousand eight fifty, fifty thousand seven fifty, fifty thousand five seventy five, fifty thousand four hundred and fifty thousand two seventy five, fifty thousand one hundred and ये हमारे क्या होने वाले हैं, यहाँ पे सपोर्ट एरिया बनने वाले हैं और ये हमारे अपर साइड में टार, टारगेट या फिर रेजिस्टेंस एरिया बनने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने bank nifty एंड जो Nifty है दोनों के important support and resistance level बता दिए हैं, किस तरीके से आपको काम करना है यहाँ पे वो मैंने बता दिया है। ग्लो यहाँ पे ब्रॉडर व्यू क्या है, ग्लोबल मार्केट किस तरीके से काम कर रहे हैं, उनके अंदर क्या न्यूज फ्लो आ सकता है, ये सभी चीजें मैंने आपको डिस्कस करके बताई हैं। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.